सो हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का साथियों। मैं हूं विशोक सिंह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पे ITI Study Point। और आज की वीडियो में हम यहाँ पे गंगा नदी तंत्र यानी जो गंगा नदी का सिस्टम पूरा है हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे बहुत अच्छे से विद मैप और थ्योरी के साथ। और इससे पहले की भी वीडियो हमने ब्रह्मपुत्र नदी, सिंधु नदी, इन सारी चीज़ों की वीडियो हमने बनाई है, तो उसको भी आप देखें। और आशा करते हैं कि सारी चीज़ें आपकी नॉलेज के लिए काफ़ी अच्छी और महत्वपूर्ण होंगी, क्योंकि हम कोई भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यदि आप नहीं पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आप कोई ना कोई नंबर जो है आप मिस ज़रूर करेंगे, क्योंकि नदियों से रिलेटेड हर बार किसी ना हर परीक्षा में कोई ना कोई प्रश्न आपको ज़रूर मिलेगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ विद मैप और थ्योरी के साथ हम क्लास कराते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो जैसे कि आप हम यहाँ पे हमारे प्यारे भारत के नक्शा को आप देख पा रहे हैं, और ये वाला जो है आपका श्रीनगर का इलाका है ऊपर, है ना, और उत्तराखंड वाला। तो यहीं से हमारी जो गंगा नदी है, जिसको हम गंगा माता नाम से पुकारते हैं, तो भारत में सबसे आ, जिसे कहते हैं ना आ, बहुत जिसकी मान्यता है वो गंगा नदी की मान्यता है, और इसको हम गंगा नदी या गंगा माता भी कहते हैं। तो इस तरीके से ये है। अब हम इसको मोटे-मोटे तौर पे देखते हैं कि आज हम पढ़ने वाले क्या-क्या है इस वीडियो में, तो वो सबसे पहले देखना बहुत ज़रूरी है। तो ये विद मैप से हम पूरा पढ़ेंगे कि कहाँ से कहाँ तक गंगा नदी जो है बहती हुई गई है, उसकी कुल सहायक नदियाँ कितनी हैं, दूसरी राइट साइड कितनी सहायक नदियाँ हैं, लेफ्ट साइड कितनी नदियाँ हैं, और इसके अलावा इसकी कुल लंबाई कितनी है, क्या इसका जो उद्गम स्थान है वो कितना है, उसकी सहायक नदी कौन सी है, सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, है ना, या फिर सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है, तो ये, और कितने स्टेट और कितने देशों में जा कर के बहती है, है ना। तो ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो ये विद मैप के सहायता से हम थ्योरेटिकल तरीके से भी देखेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको पहले एक रिव्यू दिखा देते हैं कि जिसमें आप आज की वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए ये सारा रिव्यू जिसमें हम गंगा नदी हुई और ब्रह्मपुत्र नदी से रिलेटेड कुछ थोड़ी बहुत पॉइंट इसमें दिए गए हैं, ठीक है ना। फिर गंगा नदी जो आपका कहाँ से इसका ओरिजिन होता है, लास्ट में ये कहाँ जाती है, है ना, और क्या-क्या इनकी सहायक नदियाँ हैं, ये सारी चीज़ें आज की हम वीडियो में पढ़ेंगे। गंगा नदी कहाँ से स्टार्ट होती है, है ना, तो ये सारी चीज़ें आप, गंगा नदी की कुल सहायक नदियाँ क्या-क्या हैं, ठीक है, क्या लंबाई है इन सब की, तो ये सारी चीज़ें। ये हमारा रिटर्न हैंड नोट्स है जो हमने हाथ से बनाया है, आप देख भी पा रहे होंगे।
और ये बहुत मेहनत से हमने ये नोट्स बनाए थे, तो आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाले हैं। इसकी अगर पीडीएफ चाहेंगे तो पीडीएफ भी आपको हम दे देंगे। तो ये सारी चीज़ें हम आज ही की वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो बने रहिए लास्ट तक, आज की वीडियो जरूर देखें। और इसको पूरा उद्गम स्थान है इस वाले इलाके में, ये कहाँ पे है ये भी हम बताएंगे सारी चीज़ें, ठीक है।
गंगा नदी का
तो देखिए ये जो है आपका उद्गम स्थान जो है आपका, ये गौमुख से निकलती है। कहाँ से निकलती है? गौमुख से। गौमुख यानी जो गंग, गंगोत्री है, गंगोत्री ग्लेशियर भागीरथी में, ठीक है ना, गौमुख है और जो ग्लेशियर उसका नाम है गंगोत्री। क्या नाम है? गंगोत्री, ठीक है। तो वहाँ से इसका उद्गम स्थान होता है गंगोत्री गौमुख में, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझने की ज़रूरत है, ठीक है। अब ये यहाँ से निकलने के बाद फिर ये पहुँचती है कहाँ पे, ये तब इसका नाम होता है देवप्रयाग। क्या होता है? देवप्रयाग होता है इसका नाम, ठीक है। तब इसका गंगा नाम जब गौमुख से निकलती है, यहाँ से गौमुख यानी कि जो आपकी जिसको कहा जाता है ग्लेशियर से, जो गंगोत्री ग्लेशियर है, तब इसका नाम होता है भाग। ये पहुँचती है देवप्रयाग में। यहाँ इस जगह मान लो देवप्रयाग है, और देवप्रयाग के बाद एक नदी आती है आपकी अलकनंदा, ठीक है। कौन सी आती है? अलकनंदा। जो आपकी अलकनंदा जब मिलती है और ये दोनों नदियों की धारा जब एक होती है, कहाँ पे? ये होती है आपकी देवप्रयाग में, ठीक है। तो यहीं से इसका गंगा नाम पड़ जाता है, ठीक है। तो कुछ ये मोटी-मोटी चीज़ें हम देखेंगे। इसकी जो सहायक नदियां हैं, गोमती नदी हो गई, घाघरा नदी हो गई, गंडक नदी, कोसी हो गई जिसे बिहार का शोक कहा जाता है, ठीक है ना। और इधर से हम देखेंगे तो यमुना नदी सबसे बड़ी नदी है जो कि बंदरपूंछ से निकलती है और कहाँ पे? प्रयागराज में जाकर के इसका संगम होता है, जो कि तीन नदियों का संगम होता है इलाहाबाद में, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको यहाँ पे देखनी चाहिए, समझनी चाहिए। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं इसका, ठीक है। चलिए अब हम शुरू करते हैं गंगा नदी तंत्र कि क्या है इसका सिस्टम पूरा। इसको हम थ्योरेटिकली तरीके से देखते हैं, ठीक है। थ्योरेटिकल तरीके से देखने के बाद हम उसको फिर हम मैप में भी देखेंगे, बहुत अच्छे से डिटेल से समझेंगे। तो देखिए भारत की सबसे बड़ी नदी तंत्र है जो कि गंगा नदी तंत्र है, और भारत में सबसे बड़ा जल ग्रहण क्षेत्र गंगा नदी का ही है, ठीक है। गंगा नदी दो देशों से होकर के प्रवाहित होती है। कौन-कौन सा देश? एक तो हमारा भारत प्यारा और दूसरा है बांग्लादेश। कभी ये पहले हमारा ही हिस्सा हुआ करता था, ठीक है, और जब ये बंटवारा हुआ तो बांग्लादेश अलग हो गया, ठीक है, और हमारा देश अलग हो गया, ठीक है। तो दो देशों से बहती है, भारत और बांग्लादेश, ठीक है। गंगा नदी का निर्माण जो है उत्तराखंड में दो नदियों की संयुक्त धाराओं को मिलने से होता है। ये दो धाराएं कौन-कौन सी हैं? एक तो भागीरथी नदी जो कि मैंने आपको बताया था कहाँ से इसका उद्गम हुआ था, गौमुख गंगोत्री यानी जो गंगोत्री ग्लेशियर है वहाँ से इसका उद्गम हुआ था, ठीक है। तो कौन सी? भागीरथी नदी, ठीक है। और दूसरी नदी आती है आपकी अलकनंदा नदी, ठीक है। अब अलकनंदा जो नदी है वो कहाँ से निकलती है, आगे देखते हैं।
आप देखते हैं भागीरथी नदी उत्तराखंड में उत्तरकाशी जिले में गौमुख के निकट गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। तो इम्पोर्टेंट, ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि कई बार ये परीक्षा में पूछा जाता है गंगा नदी का उद्गम स्थान क्या है। तो उत्तर, उत्तराखंड का जो काशी है, उत्तरकाशी जिला है, वहाँ के गौमुख जो गौमुख के निकट जो है आपका एक गंगो, गंगोत्री ग्लेशियर है, वहाँ से इसका उद्गम होता है। और अलकनंदा जो है आपकी कहाँ से निकलती है? सतोपंथ ग्लेशियर से। कहाँ से निकलती है? सतोपंथ ग्लेशियर। अलकनंदा जो है, ये अलकनंदा जो है आपकी सतोपंथ से निकलती है, जबकि भागीरथी कहाँ से निकलती है आपकी? गंगोत्री ग्लेशियर से, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, भागीरथी और अलकतन अलकनंदा जो है नदियाँ देवप्रयाग में कहाँ पे मिलती हैं दोनों? ये आपकी आती है भागीरथी जो है आपकी निकलती है और दूसरी होती है अलकनंदा, ठीक है। तो जब दोनों की संयुक्त धारा होती है एक जगह मिलती है, उस जगह को क्या कहा जाता है? उस जगह को देखो, उस जगह को क्या कहा जाता है? देवप्रयाग कहा जाता है। और जब देवप्रयाग में जब दोनों धाराएँ संयुक्त मिलती हैं तो वहीं से इस गंगा नदी का नाम दे दिया जाता है। तो चलिए यहाँ को हम समझते हैं, यानी कि यहाँ पे अलकनंदा नदी का निर्माण दो नदियों की संयुक्त धारा के मिलने से होता है। कौन कौन सी? एक तो धौली गंगा नदी और दूसरी है आपकी विष्णु गंगा नदी, ठीक है। जो धौली जो आपने देखा है, जो आपकी अलकनंदा नदी है, अलकनंदा नदी भी आपकी दो नदियों से मिलती है। कौन कौन सी नदी? एक तो आपकी धौली गंगा और दूसरी है आपकी विष्णु गंगा नदी, ठीक है। तो इन दोनों के संयुक्त धारा से क्या बनती है आपकी? अलकनंदा नदी बनती है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, कई बार आपको ये भी पूछा जाता है, ठीक है। धौली गंगा नदी <clears throat> और विष्णु प्रयाग गंगा नदी कहाँ से निकलती है? सतोपंथ हिमानी ग्लेशियर से। ये भी सतोपंथ से ही निकलती है और ये दोनों नदियाँ विष्णु प्रयाग में आपस में मिल जाती हैं। कहाँ पे मिलती हैं दोनों? विष्णु प्रयाग में। हम चीज़ों को बड़े अच्छे से समझेंगे, पहले यहाँ पे थ्योरेटिकल तरीके से समझ लीजिए, फिर हम आपको एक एक चीज़ मैप में दिखाएंगे कि कौन सी नदी कहाँ से निकली और ये जब मिलती है तो फिर ये क्या आ, कौन सी धाराओं को मिलने से कौन सी नदी बनती है। ये सारी चीज़ें हम आपको डिस्कस करके विद मैप में आपको समझाएंगे, ठीक है। तो हिमानी से निकलती है और ये दोनों नदियाँ विष्णु प्रयाग में आपस में क्या हो जाती हैं? मिल जाती हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, धौली गंगा, धौली गंगा नदी विष्णु गंगा नदी विष्णु प्रयाग में आकर के मिल, मिलती है किससे? अलकनंदा नदी, और उसी का अलकनंदा नदी का क्या होता है? निर्माण। आगे देखते हैं, विष्णु प्रयाग से आगे कर्णप्रयाग में पिंडार नदी जो है अलकनंदा से आकर मिलती है। तो ये थ्योरेटिकली तरीके से आप थोड़ा सा यहाँ पे समझने का जरूर प्रयास करें। फिर आगे आता है आपका रुद्रप्रयाग, जो कि अलकनंदा से मंदाकिनी नदी आकर के मिलती है रुद्रप्रयाग में, ठीक है ना। रुद्रप्रयाग एक स्थान है, वहाँ पे दो नदियाँ आती हैं, कौन कौन सी?
एक है आपकी अलकनंदा नदी, दूसरी है आपकी मंदाकिनी नदी आकर के मिलती है कहाँ पे, रुद्रप्रयाग में। तो इम्पोर्टेंट ये भी चीज़ है, थोड़ी सी इसको रिव्यू से समझेंगे। रुद्रप्रयाग से आगे देवप्रयाग में अलकनंदा नदी से भागीरथी नदी आकर के मिलती है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें इसके टॉपिक हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे गंगा नदी जो है आपकी पाँच राज्यों से होकर के गुजरती है। तो अभी हम पूरा मैप में भी आपको दिखाएंगे कि इस तरीके से कौन-कौन से राज्य जो है हमारे। देखिए यहाँ पे सबसे पहला राज्य है उत्तराखंड, दूसरा उत्तराखंड के बाद जैसे ही आप हरिद्वार से आगे बढ़ेंगे तो आपका उत्तर प्रदेश लग जाता है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के बाद फिर जाता है आपका ये इलाहाबाद होते हुए, आपकी उत्तरकाशी इलाहाबाद होते हुए कानपुर से निकलते हुए और ये बिहार वाले इलाके में जाती है और बिहार से जा कर के आगे जाती है झारखंड, और झारखंड से जा कर के आगे पश्चिम बंगाल में, और पश्चिम बंगाल में इंटर करने के बाद इसकी कई सारी शाखाएं होती हैं और कई सारी शाखाओं में जो एक पद्मा जो एक सहायक शाखा होती है वो आपकी एक सिंधु नदी से जो, सॉरी माफ़ी चाहेंगे, ब्रह्मपुत्र नदी की एक जो शाखा आकर के मिलती है, इन दोनों को आगे जा कर के क्या कहा गया है, तो ये सारी चीज़ें हम कहेंगे इसको पद्मा नदी कहा गया है, ठीक है। जब दोनों नदी मिलती हैं, एक हुगली नदी जो कोई कोलकाता की तरफ चली जाती है और दूसरी इसकी जो एक महानदी होती है, ठीक है ना, महानदी जब मिलती है जाकर के तो ये आपकी क्या पद्मा नदी जाकर के ये गिर जाती है पश्चिम बंगाल की बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझनी होगी, ठीक है। आगे बात करते हैं गंगा नदी की सबसे ज़्यादा लंबाई उत्तर प्रदेश में है और वो कितनी है, ये सारी चीज़ें भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं, उसके बाद झारखंड, झारखंड है और गंगा नदी सर्वाधिक जो है हरि जो सर्वप्रथम हरिद्वार में पर्वतीय भाग से निकट मैदान निकलकर मैदानी इलाके में आती है, यानी जो जब मैदान में आती है हरिद्वार से निकलती है तो ये मैदान क्षेत्र में एंटर करती है, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है कि गंगा नदी किस क्षेत्र से एंटर करती है जो मैदान में प्रवेश करती है, तो ये भी एक इम्पोर्टेंट फैक्ट था। आगे बात करते हैं, पश्चिम बंगाल में गंगा नदी दो वितरकाओं में बढ़ जाती है, पहली भागीरथी और दूसरी हुगली, यानी दो वितरकाओं में बढ़ जाती है। तो कहाँ पे ये बढ़ती है, ये गोदावरी घाट पे, गोदावरी घाट है वहाँ से ये दो धाराओं में बढ़ जाती है और एक नदी जो होती है आपकी हुगली नदी के रूप में कोलकाता होते हुए ये आपकी बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है और दूसरी जो धारा होती है उसको गंगा एंड गंगा एंड पद्मा नाम दिया जाता है, ठीक है ना, पद्मा और दूसरी हुगली, ये भी आपकी पश्चिम बंगाल में जो है जाकर के गिरती है बंगाल की खाड़ी में। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। नहीं देखो, भागीरथी एवं हुगली मुख्य नदी जो है भागीरथी अर्थात गंगा बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है और हुगली नदी पश्चिम बंगाल में दक्षिण की ओर बढ़ते हुए बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है, ठीक है। आगे देखते हैं, पश्चिम बंगाल में गंगा नदी को भागीरथी नदी भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। पश्चिम बंगाल में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है, ये प्रश्न आपको बन सकता है परीक्षा में, तो ध्यान रखेंगे भागीरथी नदी, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है। कोलकाता में हुगली नदी के तट पर जो कोलकाता है वो किस नदी पर, आ, किस नदी के तट पर है? कोलकाता जो है हुगली नदी के तट पर है। आगे बात करते हैं, छोटा नागपुर पठार के बीच बीचों बीच भ्रंश घाटी में बहने वाली दामोदर नदी पूर्व दिशा की ओर बह प्रवाहित होती है और हुगली नदी में जाकर के क्या हो जाती है, मिल जाती है। इंपॉर्टेंट ये भी फैक्ट था आपका। आगे देखते हैं, गंगा नदी की मुख्य धाराएं भागीरथी नदी अथवा गंगा नदी बांग्लादेश में पहुंचकर पद्मा नदी के नाम से जानी जाती है, जो कि अभी जस्ट मैंने आपको बताया था, ठीक है। आगे देखते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी से मिलने वाली गंगा नदी ब्रह्मपुत्र नदी की संयुक्त धारा ही पद्मा नदी कहलाती है। तो ये चीज़ें आपकी हर बार परीक्षा में पूछी जाती हैं। जो भी आपका रिलेटेड रिवर से जो भी क्वेश्चंस आता है, जो गंगा नदी, कोई सहायक नदी पूछ ली जाती है, सबसे लंबी सहायक नदी पूछ ली जाती है, दो धाराओं को संयुक्त होने से कौन सी नदी बनती है, या फिर आपकी जो गंगा नदी किस ग्लेशियर से निकलती है, ठीक है, तो धौली गंगा कौन सी है, अलकनंदा नदी कौन सी है, मंदाकिनी कौन सी है, पिंडार कौन सी है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको, या फिर उत्तराखंड से कौन सी निकल, रामगंगा जो है वो कहाँ से निकलती है, उत्तराखंड से निकलती है, बिजनौर होते हुए जाकर के ये कन्नौज में मिलती है जाकर के, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको परीक्षा में पूछी जाती हैं। इसी तरीके से अब मान लीजिए कि जो आपकी सहायक नदी है यमुना नदी, ये कहाँ कहाँ से जाकर के बहती है, तो दिल्ली आगरा होते हुए, इटावा होते हुए, हमीर हमीरपुर से जाकर के आपकी जाती है प्रयागराज में जाकर के मिल जाती है, ठीक है। और इटावा में एक ये नदी और दूसरी धारा बहती है जो कि इंदौर होते हुए हिल है, वहाँ जा कर के मिल जाती है, चंबल जो नदी होती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं आज की वीडियो में ही। आगे देखते हैं, बराक नदी अथवा मेघना नदी मणिपुर से निकलती है। कौन सी? जो बराक नदी जो है जिसको मेघना कहा जाता है, ये कहाँ से निकलती है? मणिपुर से निकलती है, ठीक है। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना नदी कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। यानी जो बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी है उसको जमुना कहा जाता है, जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है। चलिए आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट, गंगा नदी ब्रह्मपुत्र नदी का डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। जो गंगा नदी ब्रह्मपुत्र नदी का जो डेल्टा होता है उसको जो है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कहा जाता है। और गंगा नदी ब्रह्मपुत्र नदी के डेल्टा को सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है, ठीक है ना। यानी गंगा नदी और जो ब्रह्मपुत्र नदी है, नदी का जो डेल्टा है वो सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे सुंदर नामक, सुंदरी नामक वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है, इसकी वजह से इसको सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है। चलिए अब हम यहाँ पे थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं मैप से कि ये आखिर कहाँ से निकलती है और कौन सी संयुक्त धाराओं से मिलने वाली नदी है, वो क्या-क्या नदी कहलाती है। तो देखिए आपको मैंने जस्ट अभी बताया था कि जो हिमा जो आपकी नदी है गंगा नदी, तो ये देखो सबसे पहले गंगोत्री ग्लेशियर है और इस गंगोत्री ग्लेशियर से ही आपकी भागीरथी गंग एक नदी है भागीरथी, और वहाँ से निकलती है। ये देखिए आपको मैप में आपको दिख रहा होगा। और दूसरी उसके बगल में ही एक मंदाकिनी नदी का ओरिजिन होता है, बिल्कुल जस्ट बगल में, ठीक है। और मंदाकिनी जाकर के रुद्रप्रयाग में, कहाँ पे? रुद्रप्रयाग जो है एक जगह, वहाँ पे मिलती है। किस नदी में मिलती है? ये अलकनंदा में मिलती है। किस में मिलती है? अलकनंदा। देखिए ये सतोपंथ ग्लेशियर है और यहाँ से जो है आपकी ये निकलती है कौन सी? अलकनंदा नदी, ठीक है। तो अलकनंदा जो है निकलती है सतोपंथ से, और जो आपकी भागीरथी नदी है वो निकलती है गंगोत्री ग्लेशियर से। जब ये दोनों नदी मिलती हैं तो कहाँ पे मिलती हैं ये? ये मिलती हैं आपकी देवप्रयाग में। और देवप्रयाग में जब दोनों की संयुक्त धारा होती है, इसी जगह को हम गंगा नदी नाम से जानते हैं। और फिर ये जाकर के यहाँ पे मैदानी क्षेत्र हरिद्वार के नीचे जब आती है तो ये मैदानी क्षेत्र में आकर के ये प्रवेश करती है, और उसके बाद आती है गढ़मुक्तेश्वर में, ठीक है ना, बहते हुए गढ़मुक्तेश्वर, ठीक है। अब थोड़ा सा यहाँ पे हम चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। अलकनंदा जो नदी है इसकी भी कई सारी नदियाँ, इसमें कई सारी नदियाँ आकर के मिलती हैं। तो एक होती है आपकी धौली गंगा। धौली गंगा जो है आपकी कहाँ से निकलती है? धौली गंगा जो है आपकी यहीं से आ, ये मिलती है जाकर के आपकी विष्णु प्रयाग में। कौन सी नदी में मिलती है? अलकनंदा में। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये अलकनंदा नदी है, ये अलकनंदा, और ये मिलती का धौली गंगा जो है कहाँ पे मिलती है? विष्णु प्रयाग एक जगह है, यहाँ पे जाकर के ये मिलती है। और किस में मिलती है ये? अलकनंदा नदी में, ठीक है। तीसरी नदी एक मिलती है आपकी नंदाकिनी। इसमें दो कंफ्यूजन ना हो जाए, एक होती है नंदाकिनी और एक है मंदाकिनी, ठीक है। तो मंदाकिनी नदी जो मिलती है वो आपकी रुद्रप्रयाग में मिलती है, जबकि नंदाकिनी है नंदप्रयाग में मिलती है। और ये मिलती किस में है? अलकनंदा नदी के अंदर, ठीक है। फिर एक नदी आती है आपकी पिंडार, जिसको पिंडर नदी भी कहते हैं, और ये जा कर के अलकनंदा में ही मिलती है, जो सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है। ये कहाँ पे मिलती है? कर्णप्रयाग में। देख पा रहे होंगे आप यहाँ पे, ये कहाँ पे मिलती है? कर्णप्रयाग में, ठीक है। और कर्णप्रयाग के बाद अब जो मंदाकिनी वो थी आपकी रुद्रप्रयाग में। अब ये सारी नदियों नदियाँ जब हैं, ये सारी नदियाँ मिलती हैं अलकनंदा में, और अलकनंदा जो मिलती है वो मिलती है भागीरथी में। और जब दोनों की ये संयुक्त धारा होती है वो होती है देवप्रयाग में, और यहीं से इस गंगा नदी का ओरिजिन होता है, यानी गंगा नदी जो है आपकी निकलना स्टार्ट हो जाती है। अब आप देखेंगे जो देवप्रयाग में, यहाँ पे आप समझने का प्रयास करेंगे, देवप्रयाग, भागीरथी प्लस अलकनंदा, ठीक है। विष्णु प्रयाग जो है आपकी, इसमें विष्णु प्रयाग पे जो मिलने वाली नदी है धौली गंगा और अलकनंदा नदी, ठीक है। इनका मिलान पूछ लिया जाता है कि कौन सी नदी कहाँ पे मिलती है और किस में मिलती है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम बात करें जो नंद प्रयाग है, इसमें नंदाकिनी और अलकनंदा, अलकनंदा की अलकनंदा में कौन सी मिलती है? नंदाकिनी नदी। कहाँ पे मिलती है? नंदप्रयाग में, ठीक है। इसी तरीके से पड़ जो कर्णप्रयाग है ये पिंडार नदी मिलती है अलकनंदा में आकर के, ठीक है। तो ये था इसका कुछ मैप, मैप से और भी हम आगे जानेंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं सुंदरबन डेल्टा के बारे में। आपको पता ही है कि ये सबसे बड़ा विश्व का डेल्टा है, क्योंकि यहाँ पे सुंदरी नामक वृक्ष जो है वो पाए जाते हैं, इस वजह से इसको सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है, ठीक है। सुंदरबन डेल्टा का विस्तार हुगली नदी से लेकर के मे-, मेघना नदी तक है। कहाँ से? जो हुगली नदी है उससे लेकर के मेघना नदी तक इसका जो है विस्तार है। और सुंदरबन डेल्टा मैंग्रोव वनों के लिए जाना जाता है। किसके लिए? इंपॉर्टेंट शब्द है कि ये किसके लिए जाना जाता है, तो मैंग्रोव वनों के लिए जाना जाता है, ठीक है। और यहाँ मुख्य रूप से मैंग्रोव और कैसुरीना और सुंदरी नामक वृक्ष पाए जाते हैं। तो कई बार ये भी पूछा जाता है कि सुंदरबन में या सुंदरबन डेल्टा जो है उसमें कौन-कौन से वृक्ष पाए जाते हैं, तो मैंग्रोव और कैसुरीना और सुंदरी वन नामक वृक्ष जो है पाए जाते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, मैंग्रोव वनों की वनस्पतियों की लकड़ियाँ बहुत कठोर होती हैं और उनकी छाल नमकीन होती है, क्योंकि इन बन हुई हैं, क्योंकि, क्योंकि जो इसका जो समुद्र का जो पानी होता है कैसा होता है, खारा होता है, तो इस वजह से ये क्या है, नमकीन जो है इसकी छाल होती है, ठीक है ना। आप बात करते हैं आगे, भारत में बंगाल टाइगर मैंग्रोव वनों की क्षेत्र के अंतर्गत पाए जाते हैं, अर्थात बंगाल टाइगर सुंदरबन डेल्टा पाए जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में पश्चिम बंगाल में मैंग्रोव वन का क्षेत्रफल सर्वाधिक है और इसके बाद गुजरात दूसरे और तीसरे स्थान पर है। आंध्र प्रदेश जो है गोदावरी नदी और कृष्णा नदी के डेल्टा में ग्रोवेस नदी का क्षेत्रफल सर्वाधिक है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। अब अब हम बात करते हैं जो गंगा नदी है इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे पहले तो हम थ्योरेटिकल तरीके से देखते हैं कि कौन-कौन सी सहायक नदियाँ हैं, फिर हम विद मैप में आपको दिखाएंगे कि एक-एक नदी कहाँ से निकलती है और कौन कहाँ पे जाकर के ये मिलती है जो गंगा नदी की सहायक नदियाँ, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले हम देखते हैं गंगा नदी की सहायक नदियाँ, ठीक है। तो इसको सुविधा की दृष्टि से हमने दो भागों में बांट लिया है। कैसे कैसे दो भागों में, एक होती है आपकी दाएं तट पर मिलने वाली और एक होती है बाएं तरफ, बाएं तट पर मिलने वाली। यानी एक लेफ्ट साइड में जो नदी मिलती है हम उनको देखते हैं, उनका कई बार क्रम पूछ लिया जाता है, यानी राइट साइड से जो क्रम है वो कौन-कौन सी नदियां इसकी सहायक है उनका क्रम बताइए। दूसरा होता है गंगा नदी की बाएं तट पे कौन-कौन सी सहायक नदियां उनका क्रम बताइए। तो क्रम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आपको पूछा गया है। तो चलिए हम यहाँ पे दाहिने तट की बात करते हैं, जो दाहिने यानी दाहिने तट पे कौन-कौन सी नदियां हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं दाहिने तट पर आकर मिलने वाली जो नदियां मुख्य रूप से कौन-कौन सी है। यमुना नदी है, ठीक है ना, दाहिना मतलब राइट हैंड, ठीक है ना। तो यहाँ पे आ, सबसे पहली नदी और सबसे लंबी नदी है वो आपकी यमुना नदी है, दूसरी आपकी चंबल नदी है, तीसरी आपकी सिंधु नदी है और चौथी बेतवा है और केन टोंस तथा सोन नदियाँ। कौन कौन सी है? यमुना, चंबल, सिंधु, बेतवा, केन, टोंस और सोन। ये कुल नदियाँ हैं। कौन कौन सी हैं आपकी? तो यहाँ पे आपने समझ लिया होगा। कई बार आपको ये क्रम पूछा जाएगा, यानी राइट साइड से आपकी गंगा नदी की सहायक नदियाँ कितनी हैं और कौन कौन सी हैं, उनका क्रम सही क्या है, अरेंज करने के लिए कई बार दे दिया जाता है, ठीक है। या फिर आपको दो दे दी जाएगी लेफ्ट साइड, तीन दे दी जाएंगी लेफ्ट साइड की और एक दे दी जाएगी राइट साइड की। इनमें से ये सही बताइए कि राइट साइड की कौन सी है, तो वो आपको छांटनी है। अब जब तक आपको ये चीज़ याद नहीं होगी तब तक आप उसका सही आंसर नहीं लगा पाएंगे, ठीक है। तो ये कौन कितनी नदी हुई? एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः और सात, यानी राइट साइड में जो है कुल कितनी नदियां हैं? सात नदियां हैं। तो कई बार ये भी पूछा जाता है कि जो गंगा नदी है उसकी दाईं तरफ बहने वाली नदियों की संख्या कितनी है? चार, तीन, सात, इस तरीके से आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे, उनमें आपको सही आंसर करना है। तो कितनी? सात हो गई, ठीक है। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। आगे बात करते हैं गंगा नदी के दाहिने तट पर की बात करें, पहले था ये, ये तो हो ही गई थी आपकी। अच्छा, यमुना नदी की जो पूरी हिस्ट्री है वो दी गई है यहाँ पे, थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। अब यमुना नदी जो है, इसकी सहायक नदी जो है वो कहाँ से निकलती है? गंगा नदी की जो यमुना नदी है सबसे लंबी सहायक नदी है ये जो है, इसकी लंबाई जो है कितनी है वो सारी चीज़ जानेंगे। यमुना नदी जो है उत्तराखंड के बंदरपुंछ चोटी से निकलती है। कहाँ से निकलती है? जो यमुना नदी है बिल्कुल जैसे आपकी भागीरथी निकलती है यहाँ से, जो भागीरथी है और उसके ही बगल में एक बंदरपुंछ जगह है, वहाँ से आपकी ये निकलती है। कौन? यमुना नदी, ठीक है। बंदरपुंछ चोटी पर यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है और प्रयागराज, प्रयागराज में जाकर के गंगा नदी में जाकर के क्या हो जाती है, मिल जाती है। ये दिल्ली से होकर के आगरा होते हुए और आपकी कहाँ पे हमीरपुर की तरफ से जाकर के ये इटावा में जाकर के सॉरी प्रयागराज में जाकर के मिल जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> अब यमुना नदी की भी अगर हम बात करें तो उसकी भी सहायक नदी है। कौन सी सहायक नदी है? यमुना नदी की प्राय सहायक नदी कौन सी? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है कौन सी? यमुना नदी, ठीक है। अब गोदावरी नदी सबसे छोटी है कौन सी? जो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी अगर बात की जाए तो यमुना है, और सबसे छोटी बात की जाए तो आपकी गोदावरी नदी है, ठीक है। यमुना नदी की कुल लंबाई की बात की जाए तो तेरह सौ पचासी किलोमीटर है। किसकी? यमुना नदी की। अगर बात की जाए गंगा नदी की तो इसकी पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है, ठीक है। अब हम बात करते हैं चंबल, सिंधु, बेतवा, केन। <clears throat> चंबल, सिंधु, बेतवा, केन और बेतवा केन नदियां जो हैं आपकी गंगा नदी तंत्र का हिस्सा है, लेकिन ये चारों नदियां अपना जल सीधे गंगा नदी में ना गिरा करके यमुना नदी में गिराती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि ये जंग इसकी सहायक नदियां जरूर हैं, लेकिन जो इसका जो जल है वो किस में गिरता है? यमुना नदी में, ठीक है। अब चंबल नदी यमुना नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, और चंबल नदी सिंधु, बेतवा, केन और ये चारों नदियां जो हैं प्राय प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत मालवा के पठार से निकलती हैं। कहाँ से निकलती हैं ये? मालवा पठार से, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट टोंस और सोन नदी जो है आपकी, ये दोनों नदियाँ प्रायद्वीपीय पठार से निकल कर के सीधे गंगा नदी में अपना जल गिरा देती हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ थी, ठीक है। तो इस तरीके से हम बात करते हैं, टोंस नदी जो है आपकी इलाहाबाद के जो है इलाहाबाद ज़िले में गंगा से आकर के मिल जाती है और सोन नदी मैकाल पहाड़ी की अमरकंटक चोटी से निकल कर के पटना के पास जो है आपके गंगा नदी में जाकर के मिल जाती है। कौन सी? ये आपकी सोन नदी, ठीक है। इसी तरीके से आगे की बात करते हैं, गंगा नदी के बाएं तट पर मिलने वाली नदियाँ, ठीक है। तो ये देखिए, पहले तो हमने दाएं तट, दाएं तट, दाएं तट की नदियाँ देखी, अब हम बात करते हैं बाएं तरफ की नदियाँ जो आपकी दूसरी साइड की नदियाँ हैं। अब इसमें यमुना नदी को छोड़कर अन्य सभी नदी जो हैं कहाँ से, हिमालयी नदियाँ गंगा नदी के बाएं तट पर आकर के मिलती हैं, जिसका पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम इस प्रकार है। कैसे है? एक है आपकी रामगंगा, जैसे कि मैंने बताया था ये कहाँ से निकलती है, उत्तराखंड से, ठीक है ना। रामगंगा और बिजनौर होते हुए जाकर के कन्नौज, कन्नौज वाले क्षेत्र में ये गंगा में मिल जाती है, गंगा की जो मुख्य धारा आती है उसमें जाकर के मिल जाती है, ठीक है। रामगंगा, दूसरी है गोमती, तीसरी है घाघरा, गंडक, कोसी और महानदी। तो ये हैं आपकी बाएं तट पर मिलने वाली गंगा नदी की सहायक नदियाँ, यानी गंगा नदी में आकर के ये सारी मिलती हैं, ठीक है। कौन कौन सी? एक रामगंगा हो गई, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी और महानदी। तो ये कितनी कुल हो गई? उधर आपकी सात थी और इधर आपकी कितनी हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी छः और सात तेरह टोटल सहायक नदियाँ हैं इसकी। हाँ, और ये भी आपको पता होनी चाहिए कि बाईं तरफ जो है आपकी कितनी छः नदियाँ हैं। क्रम पूछा जाता है, रामगंगा हो गई, गोमती हो गई, घाघरा हो गई, गंडक हो गई, कोसी हो गई, महानदी हो गई। इस तरीके से ये आपका क्रम है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब हम रामगंगा की बात करते हैं तो रामगंगा जो है गोमती और घाघरा नदियाँ उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होती हैं। गंडक नदी और कोसी नदी जो है ये बिहार में है, और जो कोसी नदी है बिहार में इसको बिहार का शोक कहा जाता है, क्योंकि ये ज़्यादा बाढ़ लेकर के जाता है बिहार में, तो सब कुछ तबाह कर देता है, तो इसलिए इसमें बाढ़ ज़्यादा आती है, इसलिए इसको गंगा जो कोसी नदी है इसको बिहार का शोक कहा जाता है, ठीक है। अब जबकि महानदी, महानंदा नदी बिहार और पश्चिम बंगाल की सीमा पर प्रवाहित होती है, ये भी इम्पोर्टेंट फैक्ट था आपका। आगे देखते हैं, रामगंगा, गोमती और घाघरा नदी उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होकर गंडक और कोसी नदी जो है बिहार में प्रवाहित होती है, महानदी, ये चीज़ हमने आपको बता ही दी है। चलिए आगे देखते हैं, गोमती नदी गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी है जो कि हिमालय से ना होकर मैदानी क्षेत्र से निकलती है, और गोमती नदी का उद्गम उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले से, कहाँ से? पीलीभीत जिले से है, ठीक है। और ये तराई के मैदान से स्थित फुल्लर झील से होती है, कहाँ से? फुल्लर झील से निकलती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आगे देखते हैं, लखनऊ और जौनपुर शहर गोमती नदी के तट पर बसे हैं। गंडक को गोपाल और शालिग्राम या नारायणी नदी भी कहा जाता है। कौन सी? गंडक नदी को। अगर इसका कोई दूसरा नाम पूछा जाता है या फिर शालिग्राम नदी ये पूछा जाता है, शालिग्राम किस नदी का दूसरा नाम है, तो आपको ध्यान रखना है गंडक नदी। ठीक है, इसी तरीके से हम बात करते हैं कोसी नदी। कोसी नदी नेपाल से निकलकर बिहार राज्य में गंगा नदी से मिल जाती है और कोसी नदी को बिहार का शोक भी कहा जाता है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था, क्योंकि कोसी नदी अपना रास्ता बदलने के लिए कुख्यात है, क्योंकि ये हर बार अपना रास्ता मतलब बदलती रहती है, कहीं से कहीं बहती रहती है। ठीक है, महानदी गंगा नदी के बाएँ तट पर मिलने वाली गंगा नदी की सबसे पूर्व अथवा अंतिम नदी है। कौन सी? महानदी जो है गंगा नदी में पूर्व और सबसे अंतिम नदी है। ठीक है, आगे बात करते हैं महानदी गंगा नदी के बाएँ तट पर मिलने वाली गंगा नदी की सबसे पूर्व अथवा अंतिम सहायक नदी है। और गंगा नदी का, सॉरी महानंदा नदी का उद्गम जो है वो पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग जो है, दार्जिलिंग जो एक बहुत हिल इलाका है, पहाड़ी का इलाका है, आ, मैं वहाँ पे घूम करके भी आया, देखा है वहाँ का जो दार्जिलिंग का डैम है वहाँ वो सारी चीज़ें हमने देखी। ठीक है, तो दार्जिलिंग की पहाड़ियों से होता है। ठीक है ना, दार्जिलिंग की काफ़ी पहाड़ियाँ हैं जो कि बिल्कुल गगनचुंबी पहाड़ियाँ हैं वहाँ पे। ठीक है, कुछ नोट में अगर दिया हुआ है तो उसमें दिया हुआ है शिप्रा नदी चंबल नदी की सहायक नदी है और उज्जैन शिप्रा नदी के तट पर स्थित है। कई बार ये पूछ लेता है कि उज्जैन जो है किस नदी पर स्थित है, तो आपको ध्यान रखना है शिप्रा नदी पर। ठीक है ना, चलिए तो ये था आपका ये थ्योरेटिकल तरीके से। अब हमने जो हमारा हाथ का नोट्स बनाया हुआ है, हम उससे कुछ चीज़ों को और आपको समझाने का प्रयास करते हैं कि कौन सी नदी सहायक नदी कहाँ पे आकर के इसकी ये मिलती है। तो ये है हमारा हैंड रिटन नोट्स। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं गंगा नदी तंत्र, आप समझ पा रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है ना, indianriversystem गंगा नदी का। तो ये देखिए यह कहाँ से निकलती है, गंगा नदी आपकी भागीरथी भागीरथी से निकलती है और ये जाकर के देवप्रयाग में ये वाले इस पॉइंट पे एक दूसरी नदी सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है। कौन सी निकलती है? अलकनंदा। और जब ये मिलती है तो कहाँ पे मिलती है आपकी गंगा या देवप्रयाग में, और इसी को यहीं से इसको कहा जाता है क्या, गंगा नदी। ठीक है, आगे बहते हुए ये हरिद्वार से आगे चलती है, तब मैदानी क्षेत्र में आती है और मैदानी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश में जाती है और उत्तर प्रदेश के मुक्तेश गढ़ मुक्तेश्वर से होते हुए ये पहुंचती है कन्नौज में। कहाँ पहुंचती है? तो कन्नौज वाला क्षेत्र है। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे ये कन्नौज है और कन्नौज में एक नदी आकर के आपकी आती है उत्तराखंड के, उत्तराखंड से निकलती है। ठीक है, और इसको कहा जाता है रामगंगा, जो बिजनौर होते हुए कन्नौज में आती है और कन्नौज के क्षेत्र में जाकर के ये मिलती है और गंगा की मेन नदी में जाकर के मिल जाती है। इसी तरीके से हम इधर से देखेंगे, यानी जो आपकी बंदरपूंछ से निकलती है कौन सी, यमुना नदी, कहाँ से, नंदप्रयाग होते हुए और ये दिल्ली होते हुए पहुँचती है आपकी आगरा, और आगरा से यमुना नदी ये पहुँचती है, यमुना नदी पहुँचती है इटावा में, और इटावा में जब पहुँचती है तो ये नदी जो है आपके तो आगे चल के जाती है आपकी, ये एक इंदौर की तरफ चली जाती है और ये होती है जानापाव हिल पहाड़ी की तरफ को जाती है और ये चम्बल नदी, ठीक है, और दूसरी होती है काकरी बड़ी, ठीक है, और ये चली जाती है आपकी क्षिप्रा नदी, ठीक है, क्षिप्रा नदी कुंभ मेला जिस पे लगता है, ठीक है, और ये घड़ियाल में जा कर के पहुंचती है। इसी तरीके से आगे ये बढ़ती है आपकी, और इसके बाद ये हमीरपुर होते हुए हमीरपुर में भी एक दूसरी नदी निकलती है जिसको बेतवा नदी कहा जाता है, ठीक है ना, ये आपकी यमुना नदी की सहायक नदी है, ठीक है। और आगे जा कर के फिर ये पहुंचती है आपकी प्रयागराज में, और प्रयागराज से आपकी बेतवा नदी जो है ये केन नदी निकलती है यहीं से, ठीक है। तो ये थी आपकी कुछ, अ, यमुना नदी की कुछ जानकारी। इससे ऊपर की चीज़ें हमने आपको बताई दी थी। यहाँ पे ये धौली गंगा है, ये अलकनंदा में मिलती है विष्णु प्रयाग में, इस तरीके से मंदाकिनी नदी वगैरह, ये सारी चीज़ें हमने आपको बता ही दी थी। चलिए आगे हम देखते हैं, इलाहाबाद के बाद ये आगे पहुँचती है गाजीपुर। गाजीपुर में एक, आ, पीलीभीत से, पीलीभीत फुल्लर झील से एक निकलती है नदी, उस नदी का नाम है गोमती नदी, ठीक है। और ये गोमती नदी निक-, आ, गोमती नदी कहाँ से निकलती है, तो आपको ध्यान रखना है पीलीभीत से। किस झील से निकलती है, फुल्लर झील से। कौन सी नदी निकलती है, गोमती नदी। और कहाँ मिलती है, गंगा नदी, ये गाजीपुर में जाकर के मिलती है, ठीक है, गंगा नदी की मेन सहा-, शाखा में। तो ये, अ, आपकी गोमती नदी हो गई, ठीक है। अब इसके बाद ये और आगे बढ़ती है, बिहार क्षेत्र में पहुंचती है, और बिहार में <clears throat> पहुंचती है कहाँ पे, पटना में, ठीक है। अब पटना में एक नदी है शारदा नदी और दूसरी आपकी घाघरा नदी, ठीक है। अब ये दोनों नदी मिलती हैं, एक कहाँ से, सॉरी, यहाँ से शारदा नदी निकलती है और दूसरी निकलती है घाघरा नदी, ठीक है। अब दोनों जब मिलती हैं कहाँ आकर के, बाराबंकी में, और जब बाराबंकी में मिलती है तो इसको घाघरा नाम दे दिया गया, घाघरा नदी, और ये जाकर के मिल जाती है आपकी पटना में। पटना में ज-, गंगा नदी के, अ, गंगा नदी में जाकर के ये अपना जल गिराती हैं, कौन सी, शारदा नदी, ठीक है। और शारदा, शारदा नदी और एक घाघरा नदी जो है, दोनों की जो संयुक्त धारा है वो कहाँ पे मिलती है, बाराबंकी में। और जब बा-, बाराबंकी में मिलती है तो, अ, शारदा नदी जो है आपकी किसमें सबसे, अ, ये आपकी घाघरा नदी मिलती है, और आगे चल के इसको घाघरा नदी ही कहा जाता है, ये पटना में जाकर के मिल जाती है। चलिए आगे देखते हैं, इसी से ही आपकी अमरकंटक से एक नर्मदा नदी निकलती है, ठीक है। नर्मदा नदी एक अमरकंटक झील से वहाँ से निकलती है, तो नर्मा-, नर्मदा नदी जो है आपकी, ये आपकी, अ, साउथ की तरफ लेके जाती है इसका जल, और एक दूसरी, दूसरी नदी निकलती है सोन नदी, और ये चली जाती है आपकी गंगा नदी की तरफ, जो जाकर के पटना में मिल जाती है, जो आपकी हो जाती है सोन नदी। पटना से आगे और बढ़ती है, जो होती है आपकी सोनकर। सोनकर में जाकर के ये मिलती है कौन सी नदी, यहाँ से एक निकलती है नेपाल बॉर्डर से, और नेपाल बॉर्डर से निकलने वाली नदी होती है गंडक नदी। कौन सी होती है, गंडक नदी। और इस नदी को ये मिलती है जाकर के आपकी कहाँ पे, आ, सोनकर में, सोनकर में जाकर के ये नदी जाकर के मिल जाती है। किसकी, कौन सी नदी में? न, आ, गंगा नदी में जाकर के मिल जाती है, ठीक है। फिर आगे चलती है कुर्सेला में, आगे जाकर के ये बिहार के ही उसमें जाकर के कुर्सेला में पहुंचती है। और उससे पहले आपकी एक आती है कोसा, कोसा में कोसी, तीन स्ट्रीम इसकी निकलती हैं यहाँ से, तीन जो है नदियाँ निकलती हैं यहाँ से, और एक होती है जाकर के कोसी नदी जिसको बिहार का शोक कहा जाता है, ये कुर्सेला में जाकर के गंगा नदी में मिल जाती है डियर। तो आशा करते हैं ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। चलिए और आगे जब बढ़ती है गंगा नदी तो और जा कर के आपकी मिलती है गोदावरी घाट पे, और गोदावरी घाट पे आपकी जा कर के ये पहुंचती है गोदावरी घाट। और ये महानदी जो है आपकी निकलती है दार्जिलिंग पहाड़ी से, महानदी निकलती है, और इस महानदी जी जाती है आपकी गोदावरी घाट पे पहुंचती है। और गोदावरी घाट से जो है आपकी जो गंगा नदी है, दो, दो इसकी धाराएं बन जाती हैं। एक धारा हो जाती है आपकी हुगली नदी जो जाती है कोलकाता, इसी के तट पर बसा हुआ है, और दूसरी नदी हो जाती है जो एक ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी आती है, ब्रह्मपुत्र नदी की, ठीक है ना, और वही नदी में जाकर के मिल जाती है। और ये जो है आपकी गंगा एंड पद्मा नदी के नाम से जानी जाती है, जो कि आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, गंगा एंड पद्मा नदी। तो देखिए ये बंगाल की खाड़ी वाला इलाका है जहाँ पे ये दोनों नदियाँ आकर के अपना जल गिरा देती हैं, जो कि बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं यहाँ पे गंगा नदी की कुल लंबाई जो है आपकी 2525 किलोमीटर। इतनी सारी आपने यात्रा कर ली, कहाँ से? भागीरथी से लेकर के, और आपने हुगली नदी यानी कोलकाता में पहुँच गए और कोलकाता के पश्चिम बंगाल में पहुँच गए। तो आपने कहाँ से देखा इसको? भागीरथी गंगा नदी निकलती है, देवप्रयाग में आती है। देवप्रयाग में एक नदी मिलती है, कौन सी? अलकनंदा, जो कि आपकी कहाँ से निकलती है? सतोपंथ ग्लेशियर से। और ये आगे जाकर के जब हरिद्वार वाले इलाके में पहुँचती है, इसको गंगा देवी प्रयाग या फिर इसको देव प्रयाग कहा जाता है, और यहीं से इस गंगा का नाम दिया जाता है। फिर ये हरिद्वार के क्षेत्र में आती है, उत्तर प्रदेश वाले इलाके में, ठीक है। और उत्तर प्रदेश से आगे बढ़ती है ये मुक्तेश्वर, गढ़ मुक्तेश्वर में, और फिर कन्नौज होती हुई प्रयागराज, और प्रयागराज से ये गाजीपुर, गाजीपुर से पटना, पटना से सोनभद्र, सोनपुर, और सोनपुर से कुर्सेला, गोदावरी घाट, इस तरीके से ये जाकर के पश्चिम बंगाल में जाकर के ये अपना जल जो है गिरा देती है, ठीक है। तो उद्गम स्थान यानी जहाँ से ये निकलती है उसको उद्गम स्थान कहा जाता है। कहाँ से निकलती है? गौमुख से, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको बता दी। अब सबसे लंबी जो सहायक नदी है इसकी रामगंगा नदी है, जो कि आपकी कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड से, ठीक है। बिजनौर होते हुए ये कन्नौज में जाकर के मिल जाती है, ठीक है। इसी तरीके से अंतिम सहायक नदी इसकी महानदी है, ठीक है। सबसे लंबी सहायक नदी यमुना नदी है, जो बंदरपूंछ से निकलती है और आपके प्रयागराज में इटावा होते हुए, आगरा दिल्ली होते हुए इटावा से, और ये प्रयागराज में जाकर के मिल जाती है, ठीक है। तो ये थी आपकी ये आज की क्लास। आशा करते हैं कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी।
और कुछ चीज़ें और हमने कही थी जो आपको बताने के लायक कही थी कि आपको वो भी बताएंगे कि ये कितना कितना किलोमीटर किस किस क्षेत्र में बहती है, है ना। तो आपका एक मिनट का समय लग लूँगा मैं। तो देखिए ये जो है आपकी टोटल इसकी लंबाई हमने आपको बताई थी 2525 किलोमीटर। उत्तर प्रदेश में जो कुल सबसे ज़्यादा इसकी जो आबादी है उत्तर प्रदेश में है, और उत्तर प्रदेश में ये बहती है कुल कितनी, 1450 किलोमीटर। उत्तर प्रदेश में ये पूरी जो है 1450 किलोमीटर यात्रा करती है, ठीक है। उत्तराखंड में 110 किलोमीटर, उत्तराखंड में कितनी, 110 किलोमीटर चलती है। उसके बाद उत्तर प्रदेश में 1450 किलोमीटर चलती है, ठीक है। और उसके बाद ये जो है आपकी पश्चिम सॉरी उत्तर प्रदेश में आपकी 1450 हो गई। बिहार में ये चलती है 445 किलोमीटर। बिहार राज्य में चार सौ पैंतालीस किलोमीटर लंबाई रहती है इसकी। और फिर जाकर के ये पश्चिम बंगाल में 520 किलोमीटर, ठीक है ना। पश्चिम बंगाल में कितनी, 520 किलोमीटर। तो हमने देखा टोटल लंबाई इसकी 2525 किलोमीटर, 2525, ठीक है। सबसे पहले ये उत्तराखंड में 110 किलोमीटर, यूके में, यूके, ठीक है। अब उसके बाद यूपी में कितनी बहती है ये, 1450 किलोमीटर, यूपी दूसरा राज्य हो गया। तीसरे की अगर हम बात करते हैं तो ये जाती है बिहार में, ठीक है ना। बिहार में कितनी बहती है, बिहार में ये जाती है 445 किलोमीटर। तो बी एच, बी एच कर लो इसको, बिहार जो भी है, ठीक है। इसके बाद ये जाती है पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल में कितनी बहती है, 520 किलोमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये चलती जाती है गंगा नदी, और अपना जो जल जो है पूरे क्षेत्र को इसको जो है सिंचित करती हुई जाती है, तो इसलिए इसको गंगा नदी या गंगा माता कहते हैं, ठीक है। बंदरपूंछ से आपकी कौन सी नदी निकलती है आपको पता होना चाहिए, कौन सी निकलती है, यमुना नदी निकलती है, ठीक है। बेतवा नदी किस नदी की सहायक नदी है, तो आपको पता होना चाहिए, ये यमुना नदी की सहायक नदी। चंबल नदी किसकी सहायक नदी है, यमुना नदी की सहायक नदी है। केन किसकी सहायक नदी है, यमुना नदी की सहायक नदी है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। गंगोत्री से आपकी भील गंगा, ये सारी चीज़ें निकलती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आशा करते हैं कि ये जो क्लास है आपको काफ़ी महत्वपूर्ण लगी होगी, और इसी तरीके की वीडियो हमारे देखने के लिए चैनल को सब।